आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने इस यूटूब पर्मोशनल वीडियो में जहां पर आप सीखते हैं आपको एकाउंटिंग टली प्राइम जिससे कि आपको कोई भी कंपनी में वर्क करते वक्त tsalी तो आपको एकाउंट की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए अगर आपके पास एकाउंट की जर्बार्वी जानकारी या नौलेजव नहीं तो आपको Tally में work करना काफी hard हो सकता है, तो आप हमारी वीडियो से account की जानकारी ले करके Tally में आसानी से work कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी top 11 features के 10 में features, जो की है हमारा optimize printing to save paper, किस तरह से हम paper का saving कर सकते हैं, optimize printing select करके, अगर आप किसी company का print out निकाल रह 12 page की जो होती है, वो print out निकलती है, जाल जादा अगर मालेजे कि 2 page 4 page में print out निकलके आती है, और आपका 4-5 paper भी waste होता है, तो इसके लिए आप optimize printing to save paper का use कैसे करेंगे, और अगर आप optimize printing save paper का use करते हैं, तो आपका जो 2-3 paper में जो bill आता था, वो एक ही paper में आएगा, और इसके लिए हम आते हैं, टेली प्राइम के windows पे और यहां से हम आपको बताएंगे, optimize paper का save हम कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम control P प्रेस करेंगे, current पे, current पे आने के बाद हम यहां से आएंगे, configurations option पे और यहां से हम आएंगे, configurations पे आने के बाद हम show more में click करेंगे, हमारा जो यह है, so check by verify options को यह by default हमारा no रताई से yes करेंगे, और यहां से आप आदेंगे, number to start for first page, और यहां का page range जो है, वो select करके, आप अपने number of copies यहां पे select करके, कि तीन copy की आपकी अक्सर होती है, कि दो-दो page पे निकल आते हैं, तो आप यहां से select करके, page range select करेंगे, और आप paper का जो type होगा, उसे select करके, number of copies select करें, और जो यह options है, यह सब highlighted yes करके, subtitle if any पे, आ करके, आप यहां attendance voucher और जो subtitle होगा, वो डाल करके, इसे select करके, आप अपने page को optimize कर सकते हैं, करके, आप इसे accept कर लें, और आए preview पर, preview पर आने के बाद आप देख सकते हैं, कि जो भी आपका, जो हमारा तो यहां छोटा सा एक voucher था, अगर आपका 3-4 page में voucher आता होता, तो आप यहां से, अपने print को optimize करेंगे, और आप जूम करके देख सकते हैं, कि किस तरह से हम cursor ले जा रहा है, तो यह red button हमारा, होड़ा है, तो जितने, जिस paper size में आपको यह optimize करना है, वो आप कर लेंगे, और जो details होती है, प्रिंट की, वो आपको यह authorized का signature, verify किसके द्वरा कियागे, इसे अब select करके, control A से accept करके, आप आजाएंगे print पे और यहां से आप attendance to print, जैसे contact to fax mode वगर आपका printer का आ जागा, और हमारा भी printer यहां से contact नहीं है, तो हम यहां cancel कर दे रहे हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, तो आप हमारे चैनल को लाइक कीज़ेंगे, subscribe कीज़े, अपने दोस्तों के साथ share कीज़े, और अगर आपको print आउट में optimize options की configurations enable करने में कोई doubt है, तो आप इस number पे call करके अपने optimize options की doubt को clear कर सकते हैं, और paper बचा सकते हैं, तो thanks for watching this video, अगर आपको हमारे वीडियो की complete course आई है, तो आप हमारा mobile app, जो की IPT XL School है, उसे download करे, mobile app की link नीचे description box में दी गई है, और आप वहाँ से अपने मन पसंद course भी select कर सकते हैं, जियां दोस्तों, अपने मन पसंद course यानि की, आपको वहाँ मिलेगा advanced Microsoft Excel, BVA, Power BI, Tally की account, basic और advanced सारी information, तो आप वहाँ से mobile app डाउनलोड करके हमारी complete videos लाइब देख भी सकते हैं, और purchase करके complete videos की course पर्चेश करके, घर बैठे है आसानी से, सारी अपने मन पसंद course सीख सकते हैं, तो thanks for watching this video, thank you.